तो हेलो हाय एवरीवन, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं पहुंचा हूं जरुआ पशु Mandi, जो कि ये Mandi साप्ताहिक Mandi है, प्रति एक रविवार यानी कि संडे के दिन ये Mandi लगती है। तो आज इस Mandi से जानेंगे काफ़ी सारी गाय की डिटेल, तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। ये Mandi जो कि हाजीपुर रेलवे स्टेशन से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर ये Mandi उपस्थित है और बिहार के राजधानी पटना से समथिंग तेईस किलोमीटर की दूरी पर ये Mandi उपस्थित है। ये Mandi जो कि वैशाली डिस्ट्रिक्ट में ये Mandi पड़ता है। तो जानेंगे एक एक करके काफ़ी सारी गाय की डिटेल। यहाँ पर काफ़ी सारी गाय आप देख पा रहे जो कि एक लाइन से आपको देखने को मिल रहा होगा। और ये Mandi में जो कि आपको हर ब्रीड की गाय यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है, जो कि देसी में से भी अगर लेना चाहें तो यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है। और हाई मिल्किंग एचएफ में से भी गाय परचेस करना चाहते हैं तो काफ़ी आसानी से यहाँ पर अवेलेबल हो जाती है। तो वीडियो में बने रहे आखिरी तक। आज मैं कुछ कम प्राइस में से गाय दिखलाने का कोशिश करूँगा, जो कि पचास हज़ार के अंदर में जो गाय मिल जाए, इस टाइप की गाय आज के वीडियो में मैं आप सभी को दिखलाने का कोशिश करूंगा। तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके। मैं बिहार की कुछ Mandi का वीडियो कवर करता रहता हूँ, तो अगर इस टाइप का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो बढ़ेंगे गाय की तरफ और जानेंगे एक एक करके गाय की डिटेल। तो यहाँ पर पहली गाय स्कैन के ऊपर जो कि आप देख पा रहे हैं, इस गाय का पहले मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो चौवन हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा। Mandi का प्राइस जो कि फिक्स नहीं होता, जैसा कि मैंने पहले भी काफ़ी सारी वीडियो में बतला चुका हूँ कि Mandi का प्राइस फिक्स नहीं होता। पीछे साइड से काफ़ी आसानी से अडर की बनावट आप देख पा रहे और कस्टमर भाई के साथ में भी यहाँ पर बातचीत चल रही है। तो यहाँ पर अगर सेल होती है तो पार्ट टू में मैं कोशिश करूँगा कि पार्ट टू में सेल हुई गाय की डिटेल बतलाने का मैं कोशिश करूँगा। अगर कुछ गाय यहाँ पर हमारे सामने सेल हो गई तो मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ। यहाँ पर एक और गाय जो कि देखने को मिल रहा है, बिल्कुल साइड में यहाँ पर लाके इस गाय को बांधा गया। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। गाय को काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं, जो कि पीछे साइड से भी एक बार मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। दोनों टाइम का 16 लीटर दूध बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो तिरसठ हज़ार रुपया, सिक्सटी थ्री थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा। मेल बच्चे के साथ में ये भी गाय आपको देखने को मिला और पीछे साइड से अडर की बनावट भी आप देख पा रहे हैं काफ़ी आसानी से। ये सब गाय जो आप देख पा रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड के अंदर में काफ़ी आसानी से, यानी कि पचास हज़ार के अंदर में काफ़ी आसानी से ये सब गाय आपको मिल जाएगा। जबकि Mandi में आप आए तो ज़रूर जो कि जानकार भाई को ज़रूर साथ लेकर आएँ, ताकि रेट भाव करने में आसानी हो और देखकर जन जिन जिन भाई को जानकारी होगा वो भाई देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सी गाय क्या दूध निकाल पाएगी। तो यहाँ पर एक और गाय आप देख पा रहे हैं जैसा कि स्क्रीन के ऊपर, तो इस गाय का भी पूरी डिटेल मैं देना चाहूँगा। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी इस गाय के अंदर भी बतलाया जा रहा है। यहाँ पर काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं और लगभग बच्चा भी काफ़ी लंबे टाइम का हो चुका है, जो कि मेरे अंदाज से लगभग पंद्रह से बीस दिन के समथिंग का काफ़ी आसानी से ये बच्चा देखने को मिल रहा है। तो सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी, डिमांड की बात करें तो बासठ हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिला। थोड़ा वीक गाय आप देख पा रहे हैं, थोड़ा वीक, जो कि किसान भाई की बहुत सारी गाय होती है जो कि खान पीन में थोड़ा मेंटेन के साथ में खाना पीना नहीं देने पर थोड़ा गाय वीक हो जाती है। तो दूसरी साइड से भी काफ़ी आसानी से ये गाय को आप देख पा रहे हैं, एच एफ क्रॉस में से ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ, यहाँ पर कुछ और गाय जो कि देखने को मिल रहा है। तो एक एक करके और भी गाय की डिटेल देना चाहूँगा, तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। यहाँ पर एक और गाय जो कि स्कैन के ऊपर आप देख पा रहे हैं काफ़ी आसानी से। तो इस गाय का भी डिटेल मैं आपको देना चाहूँगा, जो कि गाय को काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं। छः दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। गाय को पीछे साइड से आप देख पा रहे हैं अडर की बनावट चौदह लीटर जो कि दूध बतलाया जा रहा है ऑनर द्वारा। और ये भी गाय जो कि किसान भाई की गाय बतलाई जा रही है। डिमांड की बात करें तो पैंसठ हज़ार रुपये काफ़ी हाई प्राइस बतलाया जा रहा है। पैंसठ हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया। फीमेल बच्चा है, ये एक प्लस पॉइंट है फीमेल बच्चा की वजह से, और जो कि दांत में गाय है इस वजह से भी ये गाय का थोड़ा डिमांड ज़्यादा देखने को मिल रहा है। सेकंड इलेक्ट्रिशियन में से जैसा कि ऑनर का कहना है कि दूसरी बार ये गाय ब्याई है फीमेल बच्चा के साथ में, ये एक प्लस पॉइंट है, इस वजह से डिमांड कुछ ज़्यादा देखने को मिल रहा है, लेकिन दाम में कम बेस हो जाएगा यहाँ पर आकर रेट भाव करने पर। तो बढ़ेंगे एक और गाय की तरफ। यहाँ पर एक और गाय जो कि यहाँ पर देखने को मिल रहा है, दो गाय यहाँ पर एक साथ देखने को मिल रहा है। ये गाय जो आप देख पा रहे हैं सबसे पहली गाय, ये गाय का डिटेल मैं आपको पहले देना चाहूँगा। छः दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। सत्रह लीटर दूध की कैपेसिटी इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। वैसे अडर की बनावट आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या दूध निकाल पाएगी। और डिमांड की बात करें तो पचहत्तर हज़ार रुपया, सेवेंटी फाइव थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि गाय को आप देख पा रहे हैं। जस्ट बगल में एक और गाय खड़ी हुई देखने को मिल रहा है। तो मैं पहले इस गाय को मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। फीमेल बच्चा है एक, ये प्लस पॉइंट है। और जस्ट बगल में ये गाय जो आप देख पा रहे हैं, ये गाय का डिमांड इक्यावन हज़ार, फिफ्टी वन थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। तो ये गाय काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं, काफ़ी शानदार गाय देखने को मिल रहा है, लेकिन सत्रह लीटर दूध बतलाया जा रहा है। वैसे सत्रह लीटर तो ये गाय दूध नहीं निकालेगी। वैसे फीडबैक में आप भी अपना कमेंट में फीडबैक ज़रूर दें कि क्या दूध निकाल पाएगी। तो एक और गाय यहाँ पर आप देख पा रहे हैं काफ़ी आसानी से, तो इस गाय का भी पूरी डिटेल देना चाहूँगा। साइड से आप देख पा रहे हैं, एक बार मैं पीछे साइड से भी गाय को दिखलाना चाहूँगा। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो अंठावन हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, फिफ्टी एट थाउजेंड जो कि इस गाय का डिमांड रखा गया है। दोनों टाइम में चौदह लीटर दूध बतलाया जा रहा है। इस साइड से पीछे साइड से थोड़ा वीडियो साफ नहीं आने की वजह से थोड़ा अडर की बनावट क्लियर जो कि आपको देखने को नहीं मिल रहा है। फीमेल बच्चे के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ, यहाँ पर कुछ और गाय देखने को मिल रहा है थोड़ा बाहर की तरफ। तो इस गाय का भी मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा, जो कि स्कैन के ऊपर ये गाय को आप देख पा रहे हैं। दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। तेरह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है, जो कि गाय को काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं। डिमांड की बात करें तो पचपन हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा। मेल बच्चे के साथ में ये भी गाय आपको देखने को मिल रहा है, जो कि पीछे साइड से अडर की बनावट भी काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हो। तो इस टाइप की गाय काफ़ी आसानी से Mandi में अवेलेबल हो जाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं देसी में से भी काफ़ी सारी गाय आपको देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर काफ़ी काफ़ी आसानी से आपको अगर 20 लीटर प्लस वाली गाय भी परचेस करना हो तो इस Mandi में काफ़ी आसानी से आप आ सकते हैं और यहाँ आकर आप हाई मिल्किंग वाली गाय भी परचेस कर सकते हैं काफ़ी आसानी से। और अगर बहुत सारे किसान भाई जो कि छः लीटर आठ लीटर वाली गाय भी अगर परचेस करना चाहते हैं तो वो भी भाई यहाँ पर आए और आकर गाय परचेस कर सकते हैं काफ़ी आसानी से, जो कि यहाँ पर आपको Dairy farm से लेकर किसान भाई की गाय भी यहाँ पर काफ़ी आसानी से अवेलेबल होती है। तो यहाँ पर एक और गाय जो कि घुमा के इस गाय को दिखलाया जा रहा है, तो इस गाय का भी पूरी डिटेल देना चाहूँगा। छः दांत में से इस गाय की भी डिटेल बतलाई जा रही है, तेरह लीटर इस गाय के अंदर भी दूध बतलाया जा रहा है। यहाँ पर गाय को घुमा के आपको दिखलाया जा रहा है, जो कि ऑनर का जो कि वादा है कि तेरह लीटर ये दोनों टाइम में दूध निकालेगी। डिमांड की बात करें तो तिरपन हज़ार रुपया।